दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपना चैनल I N D Hindi tech में। दोस्तों यदि आप Axis Bank में अपना अकाउंट खुलवा रखे हैं और उसका मोबाइल नंबर चेंज करना या फिर अपडेट करना चाहते हैं तो अब आप जो है यह प्रोसेस ऑनलाइन कर सकते हैं। इसके साथ ही आप लोगों को बता देना चाहेंगे कि अगर Axis Bank से क्रेडिट कार्ड ले रखे हैं और उसमें रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो है उसे आप बदलना चाहती हैं तो उसका भी आप ऑनलाइन बदल सकते हैं। लेकिन मैं आप लोगों को बता देना चाहूँगा कि इससे पहले हम इस पर डिटेल में वीडियो बना चुके हैं कि कैसे कैसे आपको प्रोसेस करना है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करके देख लीजिएगा ताकि आपको सारा कुछ अच्छे से समझ में आ जाए। उस वीडियो के नीचे काफ़ी सारे क्वेश्चंस आ रहे थे, लेकिन सबसे ज़्यादा क्वेश्चन ये आया था कि हम कितने बार मोबाइल नंबर को चेंज कर सकते हैं। और उसके बाद क्वेश्चंस ये भी था, ज़्यादा लोगों की तरफ से पूछा गया था कि अगर हम जिस मोबाइल नंबर को अभी चेंज करते हैं क्या पुनः जो है उस मोबाइल नंबर को हम जोड़ सकते हैं या फिर नहीं जोड़ सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को बता देना चाहूँगा कि आप जो है कितना बार यहाँ से मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं। हमने Axis Bank के कस्टमर केयर से बात किया दोस्तों, बात करने के बाद यही पता चल पाया कि आप जो है मोबाइल नंबर को जितना मन उतना आप चेंज कर सकते हैं। अगर ऐसा कोई रूल रहता तो आपको वहां पर ऑप्शंस नज़र आ जाते या फिर वहां पर लिखा हुआ मिल जाता। तो इसका मतलब ये है दोस्तों कि आप जो है एक्सिस मोबाइल एप्लीकेशन की मदद से अपना मोबाइल नंबर चेंज करते हैं अकाउंट का या फिर अपडेट करते हैं, तो आपका मन है कि जितना बार आप चाहे उतना बार आप अपडेट कर सकते हैं या फिर चेंज कर सकते हैं। इसमें Axis Bank आपको नहीं रोकेगी। दूसरा अपडेट मैं आपको बता देना चाहूँगा, जो कि यहाँ पर Axis Bank में अगर आपका पहले से मोबाइल नंबर कोई ऐड है, रजिस्टर्ड है या फिर क्रेडिट कार्ड में रजिस्टर्ड है, उसे आप अभी अपडेट कर देते हैं और फिर आपका मन हो कि हम जो है पहले वाला नंबर ही अपने अकाउंट या फिर क्रेडिट कार्ड में ऐड कर दे, तो क्या वो आप कर सकते हैं या फिर नहीं, तो वो आप कर सकते हैं। पहले अगर जो मोबाइल नंबर अभी आपका रजिस्टर्ड है उसे आप अपडेट कर लेते हैं, चेंज कर देते हैं, तो उसके बाद आप चाहेंगे तो फिर से यही मोबाइल नंबर जो है आगे चलकर अपडेट या फिर चेंज की मदद से रख सकते हैं। इसमें आपको Axis Bank रोकने नहीं जाएगी। चलिए अब हम आपको बता देते हैं कि आप लोग कैसे यहाँ पर मोबाइल नंबर को अपडेट या फिर चेंज कर सकते हैं। सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि एक्सिस मोबाइल एप्लीकेशन में ही यह फीचर्स आपको देखने को मिलेगा। नेट बैंकिंग में ये फीचर्स नहीं आया है, इसलिए आप जो है एक्सिस मोबाइल एप्लीकेशन को इंस्टॉल करिएगा। अगर अकाउंट बनाए होंगे तो लॉगिन बटन पर क्लिक करके एम पिन डालकर यहाँ पर लॉगिन कर लीजिएगा। अगर अकाउंट नहीं बनाए होंगे तो सबसे पहले आपको अकाउंट बनाना होगा, जो कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने लिंक दे दिया है, जिस पर क्लिक करके आप देख लीजिएगा कि कैसे अकाउंट बनाना होता है। अकाउंट बनाने के समय ही आपको एम पिन बनाना होता है, तो आप जो है एम पिन बनाइएगा और उसके बाद वही एम पिन की मदद से यहाँ पर लॉगिन कर लीजिएगा। अब देखिए आपको यहाँ पर एक सर्विसेज का ऑप्शंस मिलेगा लॉगिन करने के बाद, उसके बाद अदर की ऑप्शंस मिलेंगे, अदर वाले ऑप्शंस पर क्लिक करिए, अपडेट मोबाइल नंबर की ऑप्शंस मिलेंगे, इस वाले ऑप्शंस पर आप क्लिक करिए। यहाँ पर आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे मोबाइल नंबर अपडेट करने का। लेकिन अभी आप देख सकते हैं करेंटली जो है टेक्निकल इशू चल रहे हैं, यहाँ पर कुछ देर बाद ट्राई करने को बोला जा रहा है। तो चलो मैं आपको स्क्रीनशॉट की मदद से समझा देता हूँ, क्योंकि इससे पहले तो हमने वीडियो बनाया ही है। तो आप लोग अगर डिटेल में देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, फिर भी आप लोगों को मैं समझा दे रहा हूँ कि स्क्रीनशॉट की मदद से कि कैसे कैसे आपको आगे का प्रोसेस करना है और कितने प्रकार के आपको ऑप्शंस मिलते हैं वेरीफाई का। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको अपडेट मोबाइल नंबर की ऑप्शंस मिलेंगे, जो कि नीचे में आपको ऑप्शंस मिलेगा। तो इस वाले ऑप्शंस पर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद आप लोग जब नेक्स्ट करोगे तो यहाँ पर आपका अकाउंट बता दिया जाएगा, कौन सा मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है वो भी बता दिया जाएगा। नीचे आपको अपडेट मोबाइल नंबर की ऑप्शंस मिलेंगे। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अगर आप क्रेडिट कार्ड ले रखे होंगे तो यहाँ पर जो है अकाउंट और क्रेडिट कार्ड का भी ऑप्शंस मिलेगा। अगर आप सिर्फ अकाउंट का यहाँ पर मोबाइल नंबर चेंज करना चाहते हैं तो अकाउंट वाले पर टिक आउट करिए। अगर क्रेडिट कार्ड का करना चाहती हैं सिर्फ तो क्रेडिट कार्ड वाला पर टिक आउट करिए, अकाउंट से टिक आउट हटा दीजिए। अगर दोनों का करना चाहते हैं तो दोनों को आप टिक आउट कर सकते हैं, जो कि सेलेक्ट ऑल का भी ऑप्शंस मिलता है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें देख लीजिएगा। उसके बाद नीचे अपडेट मोबाइल नंबर के ऑप्शंस मिलते हैं, उस पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको अपना नया मोबाइल नंबर को दर्ज करना है। उसके बाद आपको नीचे से प्रोसीड करना है, लेकिन इससे पहले आपको टर्म एंड कंडीशन को एग्री करना होगा। कुछ इस प्रकार से नया मोबाइल नंबर यहाँ पर दर्ज करना होगा, टर्म एंड कंडीशन को एग्री करना होगा और फिर प्रोसीड करना होगा। प्रोसीड करने के बाद यहाँ पर वेरिफिकेशन एक मिलेगा आपको कंप्लीट करने का ऑप्शंस मेथड। यहाँ पर old mobile number OTP, Aadhaar number OTP, उसके बाद कस्टमर आईडी, पासवर्ड और डेबिट कार्ड पिन। देखिए इसमें क्या है कि अगर पुराना वाला मोबाइल नंबर पर ओटीपी मंगवाकर वेरीफाई करना चाहते हैं तो सबसे ऊपर पर क्लिक करें। आधार नंबर डालकर ओटीपी मंगवाकर यहाँ पर वेरीफाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर आधार नंबर वाले ऑप्शंस पर क्लिक करें। आधार कार्ड की ओटीपी से वेरीफाई करके अपना मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं। कस्टमर आईडी और पासवर्ड यहाँ पर डालकर वेरीफाई करना चाहते हैं तो थर्ड नंबर ऑप्शंस मिलते हैं। डेबिट कार्ड डिटेल डालकर डेबिट कार्ड का पिन, एक्सपायरी और कार्ड नंबर डालकर वेरीफाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर फोर्थ नंबर ऑप्शंस आपको मिल जाती है। तो जो आपको बेहतर लगा उससे आप वेरीफाई करिए। वेरीफाई करने के बाद ये सक्सेसफुल आपका मोबाइल नंबर अपडेट हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। एक बात मैं और आप लोगों को बता देना चाहूँगा दोस्तों कि अगर विशेष ज़रूरी है तो ही मोबाइल नंबर चेंज करिएगा। यहाँ पर Axis Bank जो है इसे ट्रायल के रूप में उतारी है। यहाँ पर ये फीचर्स देकर देखी है कि कैसा ये काम करता है और किस तरह से लोग इसे इस्तेमाल करते हैं। हो सकता है कि Axis Bank की तरफ से ये हटाया भी जा सकता है, इसलिए सोच समझ के मोबाइल नंबर अपडेट करने का प्रक्रिया करिएगा। अगर अपडेट करने की ज़रूरत है तो आप अपडेट कर सकते हैं, लेकिन अगर किसी लालच में जैसे यूपीआई रजिस्टर करने के लिए या फिर आ, किसी लालच में आप बार बार मोबाइल नंबर चेंज करते हैं तो कुछ प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकती है। तो हमने इस video में डिटेल के साथ आपको जानकारी दे दिया है। उम्मीद करेंगे आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और इसी प्रकार की वीडियो प्राप्ति के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए गुड बाय।